मेरे प्यारी सातियों, सब को प्यार भरा नमस्कार सुईकार हो आज मैं अपने बच्पन के सह पाठी अनील शर्मा का एकाठी काल आप लोग को सुनाने जा रही हूं ये कहते हैं कुछ उल्जनों से इस कदर इश्क हो जाता है कुछ उल्जनों से इसकदर इश्क हो जाता है कि उन्हें सुल्जाने करनों तो मन होता है और नहीं होसला कुछ रिष्टे कितने भी खामोश क्यों ना हो जाएं कुछ रिष्टे कितने भी खामोश क्यों ना हो जाएं उनकी चुपी में चिपे माजी की अफसाने हमेशा गुनगुना आती रहती हैं सोचताओं की रिष्टे खतम और शुरू करने के फैसले सोचताओं की रिष्टे खतम और शुरू करने के फैसले अधूरे ही छोड़ दिये जाएं तो बेहतर है अगर जड़ से ना उखाडे तो कभी कभी ठूट भी किसी बरसात में हरे हो जाते हैं कहते हैं कि मैं सबसे दूर होना चाहता हूं मुझे अपनी ज़वोत पड़ गयी है मैं सबसे दूर होना चाहता हूँ पर मुझे अपनी ही जरूत पढ़ गई है कुछ शिकायते बनी रहे तो बेहतर है चासनी में डूबे रिस्ते कभी भी वफादार नहीं होते हैं मुझे इतना भूल जाना कि तुम जी सको और मुझे इतना याद रखना कि मैं जी सकूँ मैं जी सकूँ तो भे इनकी यह स्वारचित कविता थी आप लोग को कैसी लगी आप लोग का क्या विचार है आप लोग कमेंट बॉक्स में हमें लिख कर बताना और आप लोग भी अपनी रचनाए मुस्तक भेजते रहे हैं मैं उसको भी वीडियो बढ़ा कर डालती रहूं हम जसके लोग कि अपना दे रहे हैं में हमें देख भी आप लोग कर दो और आप लोग कर दो पना देख़ी आप है आप हैं मैं अ